नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। आरजेडी कोटे से bihar सरकार में आईटी मंत्री इसराइल मंसूरी के बाद अब एक और आरजेडी विधायक पर बड़ी गाज गिर गई है, जिससे पूरे आरजेडी को बड़ा झटका लगा है। ये पूरा मामला 10 साल पुराना है, जहां आरजेडी विधायक प्रेम शंकर के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी हो चुका है। दरअसल 10 साल पुराने एक मामले में बैकुंठपुर के वर्तमान राजद विधायक प्रेम शंकर प्रसाद पर अदालत ने गैर जमानती वारंट जारी किया है। उक्त कार्रवाई विशेष न्यायाधीश एमपी एमएलए मानवेंद्र मिश्रा की अदालत ने की है। ये मामला सितंबर 2012 में अजीत कुमार सिंह उर्फ भुलाई सिंह से बकझक एवं गाली गलौज करने एवं धमकी देने का है। अभियोजन पदाधिकारी आनंद शर्मा ने इसकी पुष्टि की है। मोहम्मदपुर थाना क्षेत्र के ही भीमपुरवा गांव निवासी अजीत सिंह उर्फ भुलाई सिंह ने प्रेम शंकर प्रसाद यादव समेत दो लोगों के खिलाफ गाली गलौज करने और धमकी दे। बताते चले कि मोहम्मदपुर थाना क्षेत्र के ही भीमपुरवा गांव निवासी अजीत सिंह उर्फ भुलाई सिंह ने प्रेमशंकर प्रसाद यादव समेत दो लोगों के खिलाफ गाली गलौज करने और धमकी देने का आरोप लगाते हुए प्राथमिकी कराई थी। अजीत सिंह ने आवेदन में कहा था कि 4 सितंबर 2012 को वो अपनी गाड़ी से घर लौट रहे थे। अजीत सिंह ने बताया कि मोहम्मदपुर मुख्य सड़क से जब वो अपने घर की तरफ जाने लगे तो सड़क के किनारे लगी एक दूसरी गाड़ी को उन्होंने हटाने के लिए कहा, जिस पर गाड़ी में बैठे लोगों ने लाट साहब कहकर उन्हें अपमानित करने का प्रयास किया। इसके बाद उनकी गाड़ी का पीछा किया। काशी टिंगराही गांव के पास जब आगे जा रही गाड़ी को रोककर उन्होंने देखा तो गाड़ी में प्रेम शंकर प्रसाद यादव तथा अन्य एक व्यक्ति सवार थे। इस दौरान अजीत और प्रेम शंकर की बकझक और गाली गलौज हो गई। पीछा करने के क्रम में अजीत शंकर अजीत सिंह की गाड़ी में भी खरोच आने की बात प्राथमिकी में की गई है। बहरहाल अजीत सिंह का कहना है था कि प्रेम शंकर प्रसाद यादव ने उन्हें गाड़ी लेकर वापस चले जाने के साथ ही धमकी भी दी थी। प्राथमिकी में अपने साथ किसी अनहोनी की भी आशंका व्यक्त की गई थी। अजीत कुमार सिंह के दिए गए आवेदन पर मोहम्मदपुर थाने में कांड संख्या इकहत्तर बटा बारह अंकित करने के बाद मामले की जांच का जिम्मा एसआई हरिश्चंद्र को सौंप दिया गया था। इसी मामले में बैकुंठपुर के राजद विधायक प्रेमशंकर प्रसाद सोमवार को अदालत में उपस्थित नहीं हुए। इसे गंभीरता से लेते हुए विशेष न्यायाधीश एमपी एमएलए मानवेंद्र मिश्रा की अदालत ने राजद विधायक पर गैर जमानती वारंट जारी कर दिया है। आरजेडी से बैकुंठपुर विधायक प्रेमशंकर प्रसाद यादव के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी हुआ है और ये पूरा मामला 10 साल पहले का है, जहां गाली गलौज एवं धमकी देने से जुड़ा हुआ ये मामला सामने आया है। अदालत में उन्हें सोमवार को पेश होना था, लेकिन वो पेश नहीं हुए, जिसके बाद अदालत ने उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई करते हुए बड़ा एक्शन लिया है और उनके खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी कर दिया है। फिलहाल के लिए इस बड़े अपडेट में इतना ही है। ना कई खबरों के लिए हमारे साथ बनी रही News4Nation में। नमस्कार।